Welcome to Exam_सहपाठी। आज के इस वीडियो में हम लोग जनवरी से मार्च 2022 माह तक के जो आपके महत्वपूर्ण सूचकांक और रिपोर्ट्स जारी हुए हैं, इनके बारे में इस वीडियो में एक साथ देखेंगे। तो ये सारे इंपॉर्टेंट indexes and reports हमारे एग्जाम में डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं। तो अगर आप यहाँ पे पहली बार आए हैं तो यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और फेसबुक पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अपना पहला जो है index देखते हैं। तो पहला है आपका भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक यानी कि करप्शन परसेप्शन index 2021। इसको जो है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल संस्था के द्वारा जारी किया गया, जिसमें भारत की रैंक क्या रखी गई, एटी फिफ्थ यानी कि पचासवीं रैंक रखी गई भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में। और प्रथम रैंक पे आपका संयुक्त रूप से डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड, तो ये तीनों देश जो है एक साथ जो है संयुक्त रूप से पहले स्थान पे रहे, डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड। ओके, नेक्स्ट हमारा है तो भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में पचासवीं रैंक थी, एटी फिफ्थ। अब अगला है हमारा हेनले पासपोर्ट सूचकांक क्वार्टर वन के लिए। तो ये क्या होती है कि ये तीन तीन महीने पे लॉन्च की जाती है। ये पहली जो आपकी हेनले पासपोर्ट सूचकांक जारी की गई है जनवरी माह की है, ठीक है। तो जनवरी में जो आपकी लॉन्च की गई इसमें भारत की रैंक क्या रखी गई, एट्टी थर्ड। और इसमें जापान और सिंगापुर ये दोनों जो है आपके पहले स्थान पर रहे, दोनों एक साथ, ठीक है। तो जापान और सिंगापुर पहले स्थान पे और भारत की रैंक हेनले पासपोर्ट index जो जनवरी में जारी हुई है उसमें भारत की रैंक है 83। नेक्स्ट हमारा है वैश्विक डिजिटल कौशल तत्परता सूचकांक। तो वैश्विक डिजिटल कौशल तत्परता सूचकांक यानी कि global digital skill readiness index में जो है भारत की रैंक क्या है, तो इसमें भारत को पहले ही स्थान पर रखा गया है, यानी कि डिजिटल स्किल रेडीनेस में भारत पहले नंबर पे है, तो प्रथम रैंक आपकी भारत की ही है। और ये जो है सेल्स फोर्स संस्था के द्वारा जारी किया गया है वैश्विक डिजिटल कौशल तत्परता सूचकांक, जिसमें भारत की रैंक क्या है, फर्स्ट है। important है, याद रखिएगा, क्योंकि पहली रैंक है तो पूछा जा सकता है। नेक्स्ट हमारा है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक यानी कि आपका इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी index है। इसे यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा जारी किया जाता है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के, ठीक है। और इसमें प्रथम रैंक भी आपकी यूएसए की ही है। और भारत को इसमें क्या रैंक दिया गया है, तो भारत की इसमें तिरालीसवीं रैंक है, यानी कि फोर्टी थर्ड रैंक, ठीक है। तो आपका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी index यानी कि अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत की रैंक है तिरालीस। नेक्स्ट हमारा है लोकतंत्र सूचकांक, ठीक है। तो डेमोक्रेसी index 2021 ये आपकी ज़्यादा important है। इसके अलावा एक और लोकतंत्र सूचकांक जारी हुई थी, ठीक है, वो आपको, आपको भी नीचे बताया जाएगा। तो ये जो आपकी लोकतंत्र सूचकांक 2021 के नाम से आपकी जारी हुई है, द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा जारी की जाती है। इसमें भारत की रैंक क्या रखी गई, तो भारत इसमें फोर्टी सिक्स्थ नंबर पे है। और नॉर्वे इसमें कहाँ पे है, तो नॉर्वे इसमें पहले नंबर पे है। तो भारत की रैंक लोकतंत्र सूचकांक में जो कि द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा जारी की गई है, इसमें भारत की रैंक है 46। ओके, नॉर्वे है पहले स्थान पे। नेक्स्ट हमारा है वी डेम डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022। तो ये आपकी वी डेम इंस्टीट्यूट के द्वारा जारी किया जाता है, जो कि स्वीडन की इंस्टीट्यूट है। और इसके स्थान पे प्रथ-, इसके, अ, इसके, इसके, इस रिपोर्ट के हिसाब से प्रथम रैंक पे आपका स्वीडन है और भारत की रैंक इसमें क्या रखी गई है, तो तिरानबेवीं रैंक यानी कि नाइन्टी थर्ड रैंक रखी गई है। तो ये आपका वी डेम डेमोक्रेसी रिपोर्ट है और वो आपका द इंटेलिजेंस यूनिट की रिपोर्ट थी ऊपर, ठीक है ना, जिसमें भारत की रैंक 46 थी। तो ये आपका इसका नाम दिया रहेगा, संस्था का नाम दिया रहता है, उसके बाद आपसे रिपोर्ट के बारे में पूछा जाता है। ओके, अगला है आपका सतत विकास सूचकांक यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट index 2021। तो ये जारी की गई अभी हाल ही में UN sustainable development solution network, तो ये आपके संयुक्त राष्ट्र के द्वारा ही जारी की जाती है, ठीक है। इसमें भारत की रैंक 120वीं है और पहले नंबर पे कौन है, तो पहले नंबर पे आपका फिनलैंड है। तो सतत विकास सूचकांक important सूचकांक होता है, हमेशा आप, आप सबको पता है। तो इसमें जो है भारत की रैंक 120वीं है, फिनलैंड पहले स्थान पे है। जारी कौन करता है, संयुक्त राष्ट्र। ओके, नेक्स्ट आपका एक और आपका संयुक्त राष्ट्र का ये आपका रिपोर्ट है sustainable development solution network UN की, यानी कि संयुक्त राष्ट्र की ही। और इसमें भी जो है फिनलैंड आपका पहले स्थान पे है। और ये आपका क्या है, वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट यानी कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट है, ये 2022 के नाम से जारी की गई। और इसमें भारत की रैंक क्या है, तो 136वीं। तो विश्व खुशहाली रिपोर्ट में भारत की रैंक है 136वीं। ओके, और फिनलैंड इसमें क्या है, पहले नंबर पे है। नेक्स्ट हम देखेंगे निर्यात तत्परता सूचकांक, जो कि आपके भारत के नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया है, ठीक है। ये इंडिया की रैंक है, इंडिया में जो आपके स्टेट्स हैं उनकी रैंक है, ठीक है। तो निर्यात तत्परता सूचकांक 2021, इसमें पहले रैंक पे कौन है, तो गुजरात है। निर्यात का मतलब आप सबको पता है कि सामानों को एक स्थान से दूसरे स्थानों पर जब आप भेजा जाता है तो उसमें उसकी बात होती है, ठीक है ना। तो गुजरात से सामानों को जो है दूसरे स्थानों पे ज़्यादा भेजा गया है, तो इसमें पहले नंबर पे है। और दूसरे और तीसरे नंबर पे आपका महाराष्ट्र और कर्नाटक, यानी कि महाराष्ट्र दूसरे नंबर पे और कर्नाटक तीसरे नंबर पे। अब हम देखते हैं अपनी अगली रिपोर्ट। अगली रिपोर्ट है आपका टॉम टॉम ट्रैफिक सूचकांक यानी कि टॉम टॉम ट्रैफिक index जो है ये आपका रिपोर्ट है 2021 के लिए, जिसमें दुनिया का जो सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर यानी कि ट्रैफिक के मामले में इसमें जानकारी दी गई है। तो सबसे ज़्यादा जो ट्रैफिक वाला शहर रहा वो कौन सा है, वो आपका इस्तानबुल तुर्की है, यानी कि तुर्की में आपका इस्तानबुल शहर। और जो आपका भारत के किसी शहर की रैंक अगर आपसे पूछ ली जाए कि इसमें टॉम टॉम ट्रैफिक index में जो है भारत का कौन सा जो है शहर इसमें शामिल है, तो आपका मुंबई जो है सबसे ऊपर शामिल है पाँचवें नंबर पे, ठीक है। तो भारत के जो है मुंबई शहर इसमें सबसे भीड़ भाड़ शहरों में, भारत में सबसे ज़्यादा जो भीड़ भाड़ वाले शहर हैं उसमें मुंबई पहले नंबर पे है, ठीक है, और पूरे वर्ल्ड में इसकी पाँचवीं रैंक है। नेक्स्ट हमारा है आई क्यू एयर वायु विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट, ठीक है ना। तो पूरे वर्ल्ड की जो है एयर क्वालिटी के बारे में इसमें बताया गया है। तो याद रखना important हो सकता है आपका, I Q air इसको जारी करता है, ठीक है। विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2021, इसमें दुनिया का जो सबसे प्रदूषित देश है वो आपका है बांग्लादेश, ठीक है। और दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी अगर आपसे पूछ ली जाए तो दिल्ली जो है ये दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी है। और भारत का सबसे प्रदूषित शहर, यानी कि भारत के अंदर जो शहर है उसमें अगर आप देखोगे कौन सबसे ज़्यादा प्रदूषित है तो ये आपका भिवाड़ी राजस्थान है, ठीक है। तो अगर शहर पूछा जाएगा तो आपका भिवाड़ी राजस्थान है, और दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी के बारे में पूछा जाएगा तो दिल्ली है। और भारत में ये जो है आपके थर्ड प्लेस पे है, ठीक है ना, थर्ड प्लेस पे है। दूसरे नंबर पे आपका, पहले नंबर पे आपका भारत में भिवाड़ी है, दूसरे पे गाजियाबाद है, तीसरे पे आपका दिल्ली है, और चौथे पे कौन सा है, चौथे पे आपका जौनपुर शहर है उत्तर प्रदेश का। I Q air जो है ये आपका एक संस्था है, इसी के द्वारा आपकी विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2021 जारी की जाती है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। अगला हमारा है वार्षिक फ्रंटियर्स रिपोर्ट, ठीक है। तो वार्षिक फ्रंटियर्स रिपोर्ट ये आपका संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा जारी किया जाता है, ठीक। तो वार्षिक फ्रंटियर्स रिपोर्ट संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा जारी किया जाता है, और इसमें दुनिया का सबसे अधिक ध्वनि प्रदूषण वाला शहर कौन सा है, तो ये है आपका ढाका बांग्लादेश, ठीक है। तो ढाका बांग्लादेश दुनिया का सबसे अधिक ध्वनि प्रदूषण वाला शहर है। अभी आपने देखा कि जो है वायु गुणवत्ता में भी जो है सबसे प्रदूषित शहर कौन था, प्रदूषित देश कौन था, तो वो आपका बांग्लादेश था, और सबसे प्रदूषित शहर तो आपके भारत में था भिवाड़ी राजस्थान। भारत में सबसे अधिक ध्वनि प्रदूषण, अब इसमें वार्षिक फ्रंटियर्स रिपोर्ट में ध्वनि प्रदूषण के बारे में बताया गया है। तो भारत में सबसे अधिक ध्वनि प्रदूषण वाला शहर जो है ये आपका मुरादाबाद है, और इसकी वैश्विक रैंक क्या है, दूसरी है, यानी कि ढाका पहले नंबर पे है पूरे वर्ल्ड में आपके ध्वनि प्रदूषण में, और दूसरे नंबर पे आपका कौन सा है, तो वो दूसरे नंबर पे आपका मुरादाबाद है पूरे विश्व में, ठीक है। और भारत में ये पहले नंबर पे। दुनिया का सबसे कम ध्वनि प्रदूषण वाला शहर कौन सा है, तो वो है इरबिड, जो कि आपके जॉर्डन देश में है। कौन सी संस्था जारी करती है आपकी वार्षिक फ्रंटियर्स रिपोर्ट, ये आपका ध्वनि प्रदूषण से संबंधित, तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा जारी किया जाता है, यूएनईपी। यूएनईपी की स्थापना कब हुई थी, इसका मुख्यालय कहाँ पे है, अगर आप यहाँ पे देख रहे हो तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। नेक्स्ट हमारा है इंटरनेशनल आर्म्स ट्रांसफर रिपोर्ट 2021, ठीक है ना। इसमें जो है हथियार जो है कहाँ से कौन सबसे ज़्यादा बेच रहा है, कौन सबसे ज़्यादा खरीद रहा है, इस तरह की रिपोर्ट इसमें जारी की जाती है। और इसको जो है कौन जारी करता है, Stockholm International Peace Research Institute, जिसको साल्ट में बोला जाता है क्या, सिपरी, ठीक है ना। तो इस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है ये। और विश्व में सबसे ज़्यादा हथियार आयातक देश, यानी कि आयात मंगाने वाला देश कौन सा है, विश्व में सबसे ज़्यादा हथियारों को मंगाने वाला देश है आपका भारत। और दूसरे नंबर पे अगर ये पहले नंबर पे हो गया, और दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा हथियार मंगाने वाला कौन है, तो वो आपका सऊदी अरब है, ठीक है, सऊदी अरब है दूसरे नंबर पे। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि विश्व का सबसे अधिक हथियार निर्यातक देश, यानी कि हथियारों को बेचने वाला देश कौन सा है, तो वो आपका संयुक्त अरब संयुक्त राज्य अमेरिका है, यानी कि यूएसए, ठीक है, यूएसए पहले नंबर पे है और इसके बाद दूसरे नंबर पे जो हथियार बेचता है वो कौन है, वो आपका रूस है, ठीक है। लेकिन भारत ने किस देश से सबसे ज़्यादा आयात किया है, यानी कि भारत ने सबसे ज़्यादा हथियार किस देश से मंगाए हैं, तो भारत ने सबसे ज़्यादा हथियार जो है आपके रूस से मंगाए हैं, ठीक है। लगभग कितने, छियालीस प्रतिशत हथियारों को कहाँ से मंगाया है, जितने हथियार मंगाए उनमें से छियालीस प्रतिशत आपके रूस से ही मंगाए गए हैं। तो ये हमारे जो है महत्वपूर्ण सूचकांक और रिपोर्ट्स थी। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा, तो आप कमेंट्स जरूर करेंगे, ठीक है। वीडियो को आप क्या करेंगे, वीडियो को आप शेयर कर देंगे, वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये सारे जो रिपोर्ट और ये थे आपके 2022 में ही जारी किए गए थे, ठीक है।